So hello everyone, welcome back to our channel. तो गाइस बहुत दिनों के बाद आज फिर से हम लोग आप सबके लिए लेके आए एक बढ़िया सा होममेड रेसिपी। और यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं, हम लोग यहाँ पे कुछ सब्जियाँ तोड़ रहे हैं। और जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे ये है पोइसाक के बीज और जैसे कि आप लोगों को पता है कि इन पोइसाक को इंग्लिश में Malabar बीज भी कहा जाता है। तो हम लोग आज बनाएंगे आप लोगों के लिए एक बढ़िया सा पोइसाक की रेसिपी। और ये जो रेसिपी होने वाला है वो नॉर्थ ईस्ट स्टाइल में होने वाला है। तो गाइस आप लोग वीडियो के शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। तो गाइस रेसिपी को बनाने के लिए हम लोग ने सबसे पहले यहाँ पे पानी ले रखा है और पानी देने के बाद हम लोग यहाँ पे ड्राई पीस यूज़ कर रहे हैं। गाइस जैसे कि आप लोगों को पता है हम लोग नॉर्थ ईस्ट पे ड्राई पीस बहुत ज़्यादा खाते हैं, तो यहाँ पे भी हम लोग ड्राई पीस ही यूज़ करने वाले हैं। और ये है थोड़े से लाल मिर्च जिसे हम लोगों ने पेस्ट करके रख दिया था, और थोड़ा सा हल्दी और उसके बाद थोड़ा सा नमक। और अभी हम लोग पोई साग के बीजों को दे रहे हैं। एंड गाइस अभी सब्जी को देने के बाद ड्राई फिश और पोई साग के बीजों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो अभी यहाँ पे पोई साग के बीजों को ड्राई फिश के साथ अच्छे से मिक्स करने के बाद हम लोग यहाँ पे थोड़ी देर के लिए ढक देंगे।
A few moments later.
तो गाइस यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे हमारा जो रेसिपी है वो ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। और फिनिशिंग टच के लिए हम लोग यहाँ पे गार्लिक का जो पेस्ट है वो यूज़ कर रहे हैं। गाइस आप लोगों को बता दूं कि गार्लिक का पेस्ट अगर आप फिनिशिंग टच में यूज़ कर लेते हैं तो यहाँ पे जो रेसिपी का जो स्वाद है वो अलग ही निखार आता है। तो गाइस फिनिशिंग टच के साथ हमारा जो रेसिपी है वो तो यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो अगर आप लोगों को शुरू से लेकर एंड तक हमारे चैनल का वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ अपने फैमिली के साथ जरूर शेयर करना। और अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो गाइस मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तो तब तक के लिए गाइस बाय बाय।